जय हिंद दोस्तों, Bharat India time YouTube channel पे आप लोगों का स्वागत है। आपका दोस्त Vinny Chauhan आप लोगों के लिए एक छोटा सा वीडियो लेकर के फिर से हाजिर है। कृपया इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और Bharat India Times YouTube channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों, कल संडे के दिन इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका का मैच हुआ था। उस मैच के दौरान विराट कोहली के साथ एक अजीबो-गरीब घटना घटित हो गई। घटना ये नहीं है कि विराट कोहली उस मैच के दौरान जल्दी आउट हो गए, बल्कि घटना कुछ और ही है। कृपया पहले इस वीडियो को देखिए, फिर मैं आपको इस घटना की पूरी जानकारी देता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं, ये विराट कोहली के पर्थ australia का जो होटल है उसके रूम का टूर है। प्रॉपर तरीके से इस रूम का टूर बनाया गया है, जिसमें विराट कोहली का सामान दिखाया गया है, विराट कोहली के कमरे की अलमारियां दिखाई गई हैं, उनका बिस्तर दिखाया गया है। मतलब उस कमरे की हर एक छोटी बड़ी चीज़ को बहुत ही डिटेल में दिखाया गया है। ये वीडियो विराट कोहली ने अपने इंस्टाग्राम पर शेयर किया था। जब इस वीडियो को हम लोगों ने देखा तो पहले हमारे को लगा कि शायद विराट कोहली अपने कमरे का होटल रूम का टूर दे रहे हैं, जैसे कि आजकल लोग करते हैं, एक ये साधारण सी बात है। परंतु जब हम लोगों ने इस वीडियो के नीचे जो कैप्शंस दिए थे, जो डिटेल्स दी थी, जब उसको पढ़ा तो पढ़ने के बाद पहले तो हमारा दिमाग पूरी तरह से सुन्न हो गया, क्योंकि जब मैंने इस वीडियो के नीचे दिया गया कैप्शन प्रॉपरली पढ़ा तो मैं ये सोच के हैरान हूं कि अगर ये घटना विराट कोहली जैसे सेलिब्रिटी के साथ घटित हो सकती है, तो आप और मैं किस खेत की मूली हैं। दोस्तों, एक्चुअल हुआ ये कि ये जो वीडियो शूट हुआ है, ये वीडियो ना विराट कोहली ने, ना विराट कोहली के किसी खास निजी जान पहचान वाले व्यक्ति ने, ऐसे किसी ने भी इस वीडियो को शूट नहीं किया। ये वीडियो उस समय शूट किया गया जब Virat Kohli India versus South Africa का जो मैच पर्थ स्टेडियम में चल रहा था वहां पर मौजूद थे। उनकी गैर मौजूदगी के अंदर इस होटल रूम में कोई आया, उस व्यक्ति ने उनके कमरे में जाकर के उनके सामान को खोल करके प्रॉपर वीडियो बनाया, अलमारियों को खोला, सामान को खोला, मतलब डिटेल में ये वीडियो बनाया गया। दोस्तों, होटल का कमरा जो होता है वो हमारे बेडरूम, घर के बेडरूम के बराबर होता है। हमारे पास वही अधिकार जो घर के बेडरूम के अंदर होते हैं, यानी कि हमारी निजता यानी कि प्राइवेसी के, वही अधिकार हमारे पास होटल रूम के अंदर भी होते हैं। सवाल ये है दोस्तों कि अगर विराट कोहली की गैर मौजूदगी के अंदर कोई व्यक्ति आकर के वीडियो बना सकता है तो उनकी प्राइवेसी या निजता का पूरी तरीके से हनन किया, और जब इसका हनन किया गया तो इसका जिम्मेवार कौन है? होटल का स्टाफ, होटल का एडमिनिस्ट्रेशन या australia गवर्नमेंट की सिक्योरिटी एजेंसीज या बीसीसीआई? विराट कोहली की प्राइवेसी को जिस तरीके से धक्का पहुंचा, या यूं कहूं कि विराट कोहली की प्राइवेसी की जिस तरीके से धज्जियां उड़ाई गई, धज्जियां उड़ाने की जिम्मेवारी किसकी है? उस व्यक्ति की जिसने आकर के इस कमरे का वीडियो बनाया, उस व्यक्ति की जिसने उस होटल स्टाफ के उस बंदे की जिसने उस व्यक्ति को इस कमरे का वीडियो बनाने के लिए सहायता की, या फिर उस होटल के जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी जिम्मेवारी है जिसको अपना पता ही नहीं कि उसका स्टाफ क्या कर रहा है उनके गेस्ट की गैर मौजूदगी के अंदर, उनके कमरे के अंदर, या फिर ऑस्ट्रेलियाई गवर्नमेंट की उन सिक्योरिटी एजेंसीज की जो उनके यहाँ मेहमान के तौर पर आए हुए खिलाड़ियों का ध्यान भी नहीं रख सकती उनकी सुरक्षा का, या बीसीसीआई का कि जिनकी ये पूरी की पूरी जिम्मेवारी बनती है कि जो भारतीय खिलाड़ी हैं उनकी हर प्रकार की जिम्मेवारी जो होती है वो बीसीसीआई की होती है। जो क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड अपने खिलाड़ियों की प्राइवेसी यानी कि निजता की सुरक्षा नहीं कर सकता तो वो बीसीसीआई खिलाड़ियों की सुरक्षा क्या खाक करेगा? इसके अलावा एक और चीज़ है, अगर कोई व्यक्ति विराट कोहली के कमरे में वीडियो बनाने के लिए पहुंच सकता है तो क्या वो वहां पे कोई गैरकानूनी चीज़ नहीं रख सकता? मसलन कोई हथियार, कोई ड्रग्स या कोई भी ऐसी गैरकानूनी चीज़ जिससे विराट कोहली को फंसाया जा सके। ये सब तो छोड़िए, एक चीज़ और है, अगर कोई व्यक्ति विराट कोहली की गैर मौजूदगी के अंदर उस कमरे के अंदर जा करके वीडियो बना सकता है तो क्या वो व्यक्ति विराट कोहली को नुकसान नहीं पहुंचा सकता?
शुक्र करिए कि अगर वो व्यक्ति वहाँ से चला गया, अगर वो व्यक्ति वहाँ पे बैठा रहता, एक घातक हमलावर होता तो क्या होता? अगर वो व्यक्ति अगर घातक हमलावर होता, विराट कोहली जब थके हारे मैच के बाद उस कमरे में आते, अचानक कोई व्यक्ति उनके ऊपर हमला करके उन्हें घायल कर देता, ईश्वर ना करे, तो उन परिस्थितियों में कौन जिम्मेवार होता? होटल का एडमिनिस्ट्रेशन या पर्थ का प्रशासन या ऑस्ट्रेलियाई गवर्नमेंट की सुरक्षा एजेंसीज या फिर बीसीसीआई? सबसे बड़ी बात तो यह है कि होटल के एडमिनिस्ट्रेशन से जो हुआ वो एक अलग बात है। पर्थ जिस काउंटी में जहाँ पे भी ये मैच खेला जा रहा था वहाँ की सिक्योरिटी एजेंसीज एडमिनिस्ट्रेशन से जो चूक हुई वो एक अलग बात है। सबसे बड़ी बात यह है कि ऑस्ट्रेलियाई सुरक्षा एजेंसी से इतनी बड़ी बात कैसे छूट गई और इसके अलावा बीसीसीआई जो कि खिलाड़ियों की सुरक्षा को हर तरीके की हर चीज को सुनिश्चित करने की जिसकी जिम्मेवारी है, उससे ये चीज कैसे छूट गई? क्योंकि खिलाड़ियों की पूरी की पूरी जिम्मेवारी बीसीसीआई की होती है। बीसीसीआई को ये चीजें सुनिश्चित करनी चाहिए कि ना केवल खिलाड़ियों के साथ सुरक्षाकर्मी होने चाहिए हर समय, बल्कि उनकी गैर मौजूदगी के अंदर उनके होटलों के कमरों के के बाहर भी प्रॉपर तरीके से सुरक्षा होनी चाहिए, ताकि खिलाड़ियों की गैर मौजूदगी के अंदर उस दौरान कोई भी व्यक्ति उनके कमरों के अंदर ना जा सके। और एक चीज और मैं कहना चाहूंगा, अगर इस व्यक्ति का कोई इंटेंशन गलत नहीं था तो फिर भी हमारे को ये सोचना चाहिए कि जिस व्यक्ति को हम एडमायर करते हैं, जिस व्यक्ति को हम अपना आइडियल मानते हैं, उस व्यक्ति के साथ फोटो खिंचवाना, बात करना, उनसे मुलाकात करना, उनको गिफ्ट देना, उनसे गले मिलना, ये सब चीज़ें जायज़ हैं, पर जब वो व्यक्ति सहज हो, सामने हो और सबसे बड़ी बात उसकी मर्जी उस चीज़ में शामिल हो और उनकी गैर मौजूदगी के अंदर या उनकी मर्जी के बिना किसी भी व्यक्ति के साथ आप उनके नज़दीक नहीं जा सकते। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और Bharat India Times YouTube channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद।